हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लिखने जा रहे हैं। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा, आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। और दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। साथ ही दोस्तों इंग्लिश ग्रामर के लिए आप मेरे दूसरे चैनल ऑल राउंड नॉलेज को भी विजिट कर सकते हैं, जिसमें लगभग तीन लाख के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं। तो वह चैनल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है यदि आप एक स्कूल स्टूडेंट हैं। दोनों ही चैनल के साथ बने रहिए। इस चैनल पर मैं आप लोगों को एडवांस्ड लेवल की इंग्लिश बताता हूं। और दोस्तों यहाँ पर भी आप बहुत सारे इंग्लिश वर्ड सीखेंगे और बिल्कुल विस्तार पूर्वक सीखेंगे। तो आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए। Today's video is going to be really very interesting and knowledgeable. So without wasting much time, let's get started now. बरसात का मौसम था। तो दोस्तों यहाँ पर है था और यहाँ पर है मौसम। और मौसम को दिखाने के लिए हमेशा ईट का यूज करते हैं, चाहे वेदर हो या फिर टाइम हो, कोई भी ईस्वी हो, सन हो, तो उसे दिखाने के लिए भी इट का यूज करते हैं। जैसे इट वॉज 1947 या फिर it was winter, it was summer, it was four o'clock, it is nine o'clock, it is raining, बारिश हो रही है। तो यहाँ पर था के लिए वोज लिखेंगे, मौसम के लिए वेदर लिखेंगे। और क्लाइमेट का अर्थ होता है जलवायु, वेदर का अर्थ होता है मौसम। एक और होता है वेदर, इसका अर्थ होता है कि, जैसे बताओ मुझे तुम जाओगे कि नहीं, tell me whether you will go और नॉट, इस सेंस में वेदर का यूज करते हैं। और यह है वेदर। तो यहां पर लिखेंगे it was rainy season, it was rainy season. सड़कें कीचड़ युक्त और गड्ढे पानी से लबालब भरे थे। दोस्तों कीचड़ युक्त यानी कि मडी, मडी मड से बनता है, मड का अर्थ होता है कीचड़। आपने सुना होगा मड गार्ड, यानी कि जो हमें कीचड़ से बचाता है, साइकिल पर लगा रहता है मड गार्ड। और दोस्तों गड्ढे, गड्ढे यानी कि सड़क पर बनी गड्ढे, तो इसे हम लोग कहते हैं पॉट हॉल। और एक से ज्यादा तो रहता ही है, तो इसे कहेंगे पॉट होल्स। और जनरल जो गड्ढे होते हैं उसे कहते हैं पीट। दोस्तों यहाँ पर है लबालब यानी ऊपर तक भरा रहना, टू the brim.
यानी कि बिल्कुल मुहाने तक। जैसे मान लीजिए ग्लास में पानी ऊपर तक भरा हुआ है तो आप कह सकते हैं the glass is full to the brim. भरा हुआ होना यानी कि फील्ड विद वाटर, पानी से भरा हुआ होना, यानी कि से के लिए आपको विद यूज करना है और हमेशा फील्ड विद होता है। इसके बाद यहाँ पर वाज वर या फिर इज आर का यूज आप कर सकते हैं सेंटेंस के अनुसार। तो सबसे पहले लिखेंगे सड़कें कीचड़ युक्त थी, द रोड्स, एक से अधिक है वर यूज करेंगे, muddy and the pot holes, ये भी एक से अधिक है, एस लगा हुआ है, वर यूज करेंगे, filled with water to the brim. यह एक फ्रेज है, याद रखेंगे। The roads were muddy and the potholes were filled with water to the brim. दोस्तों यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और अंत तक जरूर देखिए। यदि आपको बहुत अच्छा लगे तो आप मुझे कुछ रुपयों की सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं। थैंक्स बटन आप लोगों को इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, तो थोड़ा सा मेरा फाइनेंशियली सपोर्ट भी हो जाएगा। राजू नाम का एक किसान अपनी गाड़ी से एक ग्रामीण सड़क से होकर शहर जा रहा था। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग टेंस समझेंगे। यहाँ पर है जा रहा था, यानी कि पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। जैसे मैं पढ़ रहा था, आई वॉज रीडिंग, यानी कि इसमें आपको वाज वर प्लस वर में आईएनजी फॉर्म यूज करना है। अब दोस्तों यहाँ पर है सड़क से होकर, यानी कि सड़क के साथ। जैसे ये सड़क है और इस पर साथ साथ चल रहे हैं घसीटते हुए, तो अलोंग का यूज किया जाता है। आप कहेंगे कंट्री का अर्थ तो देश होता है और गांव भी होता है। और यदि आपको यहाँ पर डाउट है तो आप विलेज लिख लीजिए। दोस्तों गाड़ी यानी कि कार्ट, अब उसमें बैल लगा हुआ है तो आप लिखेंगे बुलोक कार्ट यानी कि बैलगाड़ी, और घोड़ा लगा हुआ है तो आप लिखेंगे हॉर्स कार्ट।
राजू नाम का एक किसान, नाम का इसके लिए आप नेम्ड का यूज कर सकते हैं और आप सीधे लिख सकते हैं राजू द फार्मर। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वाज वर, फिर वर्ब। कौन जा रहा था? राजू। तो यहां पर लिखेंगे राजू द फार्मर। व्यक्ति की संख्या एक है, वोज यूज करेंगे। गोइंग, कहां जा रहा था? शहर, टू द टाउन। एक ग्रामीण सड़क से, along a village road by his cart, यानी कि अपनी गाड़ी से। Raju the farmer was going to the town along with the village road by his cart. उसे जल्दी बाजार जाना था ताकि वह अपना घास का ढेर बेच सके। दोस्तों यहाँ पर जल्दी का अर्थ हुआ समय से पहले, जिसे कहते हैं अर्ली। और यहाँ पर है जाना था, यानी कि आपको हैड टू का यूज करना है। जैसे मुझे पढ़ना था, आई हैड टू स्टडी। ताकि, इसके लिए लिखेंगे सो that, वह अपना घास का ढेर, यानी कि आप लिख सकते हैं हे स्टैक्स, बेचना यानी कि सेल। अब दोस्तों यहाँ पर है हैड, यानी कि पास्ट में है, तो यहाँ पर सकना के लिए भी पास्ट फॉर्म में यूज करेंगे कुड, कैन से कुड बन जाएगा। अपना यानी कि हिज, ही के अनुसार हिज हो जाएगा। तो उसे जल्दी बाजार जाना था, ही हैड टू रीच, यानी कि बाजार पहुंचना था, आप ये भी कह सकते हैं। द मार्केट, आप गो टू मार्केट भी लिख सकते हैं। अर्ली यानी कि थोड़ा पहले ही, ताकि सो that वह अपना घास का ढेर बेच सके। He could sell his haystacks. इसे पढ़ेंगे haystacks, haystacks. He had to reach the market early so that he could sell his haystacks. घोड़े के लिए गाड़ी को खींचना बहुत मुश्किल था क्योंकि रास्ता कीचड़ युक्त था। मुश्किल था यानी कि डिफिकल्ट, क्योंकि के लिए यहाँ पर आप एज का भी यूज कर सकते हैं। कीचड़ युक्त यानी कि मडी था, इसके लिए वोज यूज करेंगे। और ऐसे सेंटेंस को आप इट से भी शुरू कर सकते हैं, जैसे मेरे लिए बहुत मुश्किल था, it was very difficult for me. उसी प्रकार घोड़े के लिए गाड़ी को खींचना बहुत मुश्किल था, तो यहां पर लिखेंगे it was very difficult for the horse. खींचना, इसके लिए आप पुल का भी यूज कर सकते हैं, और जमीन के सहारे खींचना, इसके लिए आप ड्रैग का यूज कर सकते हैं। ड्रैग का अर्थ हुआ एक तरह से घसीटना, और यहाँ पर टू यूज करेंगे यानी कि इन्फिनेटिव के रूप में लिखेंगे। It was very difficult for the horse to pull the cart, क्योंकि रास्ता कीचड़ युक्त था। एज द रोड या path was muddy. It was very difficult for the horse to drag the cart as the road was muddy. अपनी यात्रा के दौरान अचानक घोड़ा गाड़ी का पहिया एक दलदल में धंस गया। तो यहां पर है धंस गया यानी कि सिंपल पास्ट टेंस। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। धंसना यानी कि सिंक, हालांकि सिंक का अर्थ डूबना भी होता है। दलदल में इन द मायर, मायर का अर्थ हुआ बहुत ज्यादा कीचड़, दलदल, और दलदल को बॉग भी कहते हैं और मार्श भी कहते हैं। और दलदल वाली जगह है तो आप कह सकते हैं मार्शी एरिया।
या मार्शी लैंड। अपनी यात्रा के दौरान, के दौरान के लिए आप ड्यूरिंग का यूज कर सकते हैं या फिर शॉर्ट में लिख सकते हैं on his journey, on his journey या फिर ड्यूरिंग हिज जर्नी। अचानक सडनली क्या धस गया? घोड़ा गाड़ी का पहिया। The wheels of the horse cart एक दलदल में धस गया। तो सिंक का वर्ब टू हो जाएगा सैंक। सिंक सैंक संक होता है, तो यहां पर यूज करेंगे सैंक इनटू, यानी कि यह एक तरह से गति में है, बाहर से अंदर की ओर, इसलिए इनटू का यूज बेटर रहेगा। The mire. On his journey suddenly the wheels of the horse cart sank into the mire. Raju अपनी सीट से उतर गया और अपने कार्ट के बगल में खड़ा हो गया। तो दोस्तों यह भी है सिंपल पास्ट टेंस। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। सीट से उतर गया, इसके लिए आप लिख सकते हैं क्लाइम्ड या फिर got down from his seat और अपने कार्ट के बगल में खड़ा हो गया। खड़ा होना यानी कि स्टैंड, स्टैंड से बन जाएगा स्टूड, वर्ब टू। बगल में यानी कि बिसाइड, हालांकि जब एस लगा देते हैं बिसाइड्स तब अर्थ होता है के अलावा। तो यहां पर सब्जेक्ट है Raju, climb down from his seat और अपने कार्ट के बगल में खड़ा हो गया। And stood beside his cart. Raju climbed down from his seat and stood beside his cart. उसने चारों तरफ ढूंढा पर मदद के लिए कोई नहीं मिला। तो यह भी है सिंपल पास्ट टेंस। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। चारों तरफ ढूंढना यानी कि सर्च अराउंड।
तो सबसे पहले लिखेंगे उसने चारों तरफ ढूंढा। ही सर्च्ड ऑल अराउंड, यानी कि चारों तरफ, पर बट उसे मदद के लिए कोई नहीं मिला। बट ही डिडंट, या फिर आप लिख सकते हैं कुडंट, यानी मिल सका, फाइंड एनीवन आसपास, अराउंड, आप ये ऐड भी कर सकते हैं, उसे मदद करने के लिए, टू हेल्प हिम। आप अपने मन से थोड़े बहुत चेंज भी कर सकते हैं, जैसा इंग्लिश सेंटेंस में अच्छा रहेगा। He searched all around but he couldn't find anyone around to help him. अपनी बदकिस्मती को कोसते हुए वह उदास और हारा हुआ दिखा। उदास, इसके लिए आप लिख सकते हैं डिजेक्टेड। और भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, आप सैड लिख सकते हैं, डिसअपॉइंटेड लिख सकते हैं, डिस्ट्रेस्ड लिख सकते हैं। दोस्तों डिजेक्टेड इसका ऑपोजिट वर्ड लिख सकते हैं इलेटेड, यानी कि बहुत ज्यादा खुश। हैप्पी तो होता ही है, लेकिन यह बहुत ही एक अच्छा वर्ड है। जैसे मैं बहुत खुश हूं, I am highly elated. कोसना, इसे कहते हैं कर्स, और कर्स का अर्थ अभिशाप देना भी होता है। अपनी बदकिस्मती को कोसते हुए, cursing his bad luck, ही दिखा यानी कि लुक्ड, डिजेक्टेड एंड, यहां पर डिफीटेड लिखना बेटर रहेगा, डिजेक्टेड एंड डिफीटेड ये बेटर है, हारा हुआ यानी कि defeated. Cursing his bad luck he looked dejected and defeated. आसमान की तरफ देखते हुए वह ईश्वर पर चिल्लाया, मैं बहुत अभाग्यशाली हूं, यह मेरे साथ क्यों हुआ है, हे प्रभु मेरी मदद करें। आसमान की तरफ देखते हुए, दोस्तों जाते हुए देखते हुए, इसमें आप आईएनजी फॉर्म यूज कर सकते हैं। जैसे ऊपर मैंने लिखा कोसते हुए यानी कि कर्सिंग, देखते हुए ऊपर यानी कि लुकिंग अप, तो यहां पर लिखेंगे looking up at the sky, he shouted, वह चिल्लाया ईश्वर पर, एट द गॉड। मैं बहुत अभाग्यशाली हूं, I am very unlucky, या फिर आप यहां पर सो भी लिख सकते हैं, I am so unlucky. यह मेरे साथ क्यों हुआ है? यह है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस, यानी कि has have plus verb three. तो सबसे पहले question word, why has this happened to me. जैसे दोस्तों तुम्हारे साथ क्या हुआ है, what has happened to you, यानी कि आपको हैपेंड टू ही यूज करना है। हे प्रभु मेरी मदद करें, ओह God please help me. Looking up at the sky, he shouted at the God, I am so unlucky. Why has this happened to me? Oh God, please help me. एक लंबे इंतजार के बाद ईश्वर राजू के सामने प्रकट हुए और कहा। एक लंबे इंतजार के बाद, after a long wait, the God appeared. दोस्तों यहां पर के सामने के लिए बिफोर यूज करेंगे। आप कहेंगे सर बिफोर का अर्थ तो के पहले होता है। जी हाँ, आप बिल्कुल सही हैं, के पहले भी होता है। हालांकि दोस्तों के सामने भी होता है। आप अच्छे से सर्च कर लें। आप सिंपल वर्ड या फ्रेज इन फ्रंट ऑफ जानते ही होंगे, तो आप यहां पर इन फ्रंट ऑफ का भी यूज कर सकते हैं और बिफोर का भी यूज कर सकते हैं। उसके सामने या राजू के सामने, बिफोर राजू। जैसे उसने जज के सामने बोला, ही स्पोक बिफोर द जज, और कहा, and said. After a long wait the god appeared before Raju and said, तुम्हारी मदद कोई नहीं करेगा जब तक कि तुम खुद की मदद करने के लिए कुछ एफर्ट नहीं लगाते हो। तो दोस्तों यह एक तरह से कंडीशनल सेंटेंस है। दोस्तों जब तक कि नहीं, इसके लिए आप लिख सकते हैं अनलेस।
यह एक नेगेटिव वर्ड है, जब अनलेस का यूज करते हैं तो नॉट का यूज नहीं करते हैं। जैसे कि जब तक कि तुम नहीं पढ़ोगे या मेहनत नहीं करोगे तुम सफल नहीं होगे। You can't succeed until या फिर अनलेस, टाइम का बोध होगा तो अनटिल, और यदि शर्त का बोध होगा यानी कि जहां पर आप इफ का यूज कर सकते हैं तो वहां पर अनलेस का यूज कर सकते हैं। अनलेस यू स्टडी, तो यहां पर और नॉट का यूज नहीं करेंगे, अनलेस यू डोंट स्टडी नहीं लिखेंगे। हालांकि जब आप इफ का यूज करेंगे तो फिर नॉट का यूज कर सकते हैं। You can't succeed if you don't study, तो इफ के बदले ही हम लोग अनलेस का यूज करते हैं। इफ भी शर्त को दिखाता है, कंडीशन को दिखाता है, और अनलेस भी कंडीशन को दिखाता है। तो अनलेस के बदले आप इफ प्लस नॉट का यूज कर सकते हैं, यानी नेगेटिव वर्ड। लेकिन जब आप अनलेस का यूज करेंगे तो यहां पर आप डोंट या नॉट का यूज नहीं करेंगे, अनलेस यू स्टडी, यानी कि जब तक कि तुम नहीं पढ़ते हो। तो यहां पर है तुम्हारी मदद कोई नहीं करेगा, nobody will help you unless you make effort, यानी कि प्रयास करना खुद की मदद करने के लिए, टू हेल्प योरसेल्फ। और यहां पर एक कुछ एफर्ट, तो आप यहां पर सम का भी यूज कर सकते हैं। Nobody will help you unless you make some effort to help yourself. उठो और अपने कंधे को चक्के पर लगाओ और तुम्हें जल्द ही कोई हल मिल जाएगा। कोई हल या सलूशन या रास्ता, इसके लिए आप लिख सकते हैं द वे आउट। मिल जाना यानी कि find, find the way out. और अपने कंधे को चक्के पर लगाओ या एक तरह से सटाना, इसके लिए आप लिख सकते हैं put your shoulder to the wheel. तो यहां पर लिखेंगे get up and put your shoulder to the wheel, और तुम्हें जल्द ही कोई हल मिल जाएगा। And you will soon find the way out. Get up and put your shoulder to the wheel and you will soon find the way out. उसने ऐसा ही किया। यह भी है सिंपल पास्ट टेंस, सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब टू और फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर है किया, यानी कि डू से बनेगा, तो डू का पास्ट फॉर्म डिड, तो यहाँ पर लिखेंगे he did exactly the same. He did exactly the same. जल्द ही चक्का दलदल से बाहर हो गया। बाहर होना, इसके लिए आप लिख सकते हैं गेट आउट ऑफ समथिंग, तो गेट से गॉड बन जाएगा, और आप चाहें तो सीधे वोज का भी यूज कर सकते हैं। तो यहां पर लिखेंगे सुन या फिर इन नो टाइम, यह एक फ्रेज है। In no time the wheel was out of the mire. In no time the wheel was out of the mire. इस स्टोरी का मोरल यह है कि जो खुद की मदद करते हैं ईश्वर उनकी मदद करते हैं। God helps those who help themselves. यह एक प्रोवर्ब या कहावत भी है। God help those who help themselves. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा और मैंने आप लोगों को बिल्कुल विस्तार पूर्वक बताया है। आप लोग सभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, और दोस्तों आप चाहें तो मुझे कुछ रुपयों की सुपर थैंक्स भी कर सकते हैं। आपको थैंक्स बटन इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से वीडियो बनाता रहूं और मुझे भी किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। और मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। और मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिए। आप लोगों को कुछ प्लेलिस्ट भी नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए और बारी-बारी से सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.